फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको एक मिनी डीजल इंजन बना के दिखाऊंगा। इसे आप अपने घर पे आसानी से बना सकते हैं, ये 100% वर्केबल है और इसे बनाना भी काफ़ी आसान है। तो इसे बनाने का कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे ऑल पर प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही देखने को मिल सके। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे इंजन वर्क करता है और इससे आप इलेक्ट्रिसिटी भी बना सकते हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ जैसे वीडियो में इस तरीके से। तो सेम यही प्रोसेस है इसे बनाने का, और यहाँ पे किस तरीके से वर्क करता है, किस तरीके से आपको कौन कौन सी चीज़ें आपको लेनी है, सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना। तो इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पे जो बूट का टुकड़ा होता है लकड़ी का, कुछ इस तरीके से मैंने ले लिया है और उसके कुछ पीस मैंने इस तरीके से यहाँ पे सेट कर लिए हैं। इसके बाद में फ्रेंड्स मैं यहाँ पे एक प्लंजर यूज कर रहा हूँ और उसमें मैंने जो साइकिल का यहाँ पे स्पार्क प्लग होता है वो मैंने यहाँ पे सोल्ड करके यहाँ पे कुछ इस तरीके से जोड़ दिया है। एक जो ट्यूब की बाल गोटी होती है वो मैंने यहाँ पे लेके उसे भी मैंने जोड़ दिया है। प्लंजर कहाँ पे मिलता है वो मैंने आपको पिछले एक वीडियो बना के दिखाया है किस तरीके से इसका यूज आपको करना है और कहाँ पे आपको 20 रुपये का मिलेगा, तो आप उस वीडियो को देख के इसे खरीद सकते हैं। तो इसके साथ में इसका पिस्टन आता है कुछ इस तरीके का और इसमें बीच में एक छेद होता है, तो इसमें से एयर का और डीजल का मिक्सर यहाँ पे अंदर की साइड में जाएगा और स्पार्क प्लग के थ्रू यहाँ पे वो जलेगा, तो उससे यहाँ पे जो हमारा डीजल इंजन है वो वर्क करेगा। तो मैंने एक शाफ्ट के साथ इसे एक गियर के साथ यहाँ पे अटैच कर लिया है और इसके ऊपर मैं यहाँ पे जो बूट का टुकड़ा एक और लगाऊँ, क्योंकि यहाँ पे जो प्लंजर है उसकी लंबाई थोड़ी सी यहाँ पे ज़्यादा है। तो कुछ इस तरीके से मैं सेट करूँगा। यहाँ पे मैं एक जो कैप होता है प्लग का वो मैंने ले लिया है, जो गियर है उसकी बीच की शाफ्ट थोड़ी सी बड़ी है। तो यहाँ पे मैं एक बोतल यूज कर रहा हूँ डीजल के लिए, एक लेवल का पाइप ले रहा हूँ जहाँ से डीजल और एयर का मिक्सर इस इंजन के अंदर जाएगा। कुछ इस तरीके से जो बाल गोटी हमने लगाई है यहाँ से। तो इस पिस्टन की कुछ इस तरीके की फिटिंग होती है कि ये अंदर की साइड में खींचता है, तो आपको इसकी जो फ्यूल पंप होती है वो लगाने की कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं पड़ेगी। तो यहीं पे ये कुछ इस तरीके से काम करेगा। एक 6 वोल्ट की बैटरी ले रहा हूँ स्पार्क प्लग को चलाने के लिए। आप 12 वोल्ट की भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन 6 वोल्ट से भी यहाँ पे वर्क कर जाता है। तो चलिए एक एक करके सारी फिटिंग मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले जो फ्लाई व्हील है इसका, यानी कि जो गियर है उसे मैं सेट कर लेता हूँ। इसके साथ मैं एक बड़ा गियर भी लगाऊंगा, डीसी मोटर यहाँ पे वो डायनामो मोटर होगी, जिससे यहाँ पे इसे हम स्टार्ट भी कर पाएंगे और बाद में उससे करंट भी यहाँ पे आउटपुट में मिलेगा। सारा प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा, ये कोई फेक वीडियो नहीं है। आप स्टेप बाय स्टेप इसे देखना और आप इसे घर पर ट्राई करके इसे बना सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारा पिस्टन यहाँ पे मूव करेगा। तो चलिए अब इसे यहाँ पे सेट कर लेता हूँ। तो इसे आप पत्ती से सेट कर सकते हैं, चाहे तो आप हॉट ग्लू से भी सेट कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे पत्ती यूज करनी है। कुछ इस तरीके से यहाँ पे मैंने इस टुकड़े को लगा दिया। अब इसके बाद में इस पिस्टन को भी मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ।
तो पहले आपको इस तरीके से पिस्टन को यहाँ पे सेट कर देना है। आप इसे नीचे की साइड में भी बना सकते हैं, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में bhap engine बना के दिखाया था उस हिसाब से भी आप इसे बना सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से पिस्टन यहाँ पे मूव करेगा। इसके बाद में मैं यहाँ पे एक डायनामो मोटर यूज कर रहा हूँ। ये मैक्सिमम यहाँ पे 48 वोल्ट तक करंट बना देती है और ये 12 वोल्ट से यहाँ पे चलती है। तो 12 वोल्ट की बैटरी से हम इंजन को स्टार्ट करेंगे और आउटपुट में आप इससे 48 वोल्ट तक करंट यहाँ पे ले सकते हैं। तो छोटा गियर मैंने जो फ्लाईव्हील है उसमें इसलिए यूज़ किया है ताकि इस मोटर को घुमाने के लिए लोड ना पड़े यहाँ पे इंजन पे। एक बल्ब मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ ताकि मैं आपको दिखा सकूँ कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे बन रही है कि नहीं। तो ये 12 वोल्ट का बल्ब है। तो चलिए जो बोतल है उसमें मैं दो छेद कर लेता हूँ, एक एयर के लिए और एक यहाँ पे जो पाइप ऊपर की साइड में लगाऊंगा उससे यहाँ पे एयर का और डीजल का मिक्सर यहाँ पे इंजन के अंदर जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आपको एक छोटा पाइप नीचे की साइड में लगा देना है और आपको एक बड़ा पाइप यहाँ पे जो कैप है इसका उसमें सेट कर देना है। इसे आपको हॉट ग्लू से यहाँ पे बिल्कुल सही तरीके से सेट कर देना है। ये लीकेज नहीं करना चाहिए वरना जो एयर है वो यहीं से निकल जाएगी, क्योंकि जब यहाँ पे जो हमारा इंजन पिस्टन के थ्रू यहाँ पे डीजल को ऊपर की साइड में खींचेगा तो लीकेज की वजह से डीजल ऊपर की साइड में यहाँ पे नहीं जा पाएगा। तो आपको कुछ इस तरीके से इसकी जो लीकेज है वो यहाँ पर रोक देनी है और उसके बाद में आप बोतल को कहीं पर भी सेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इस बूट के टुकड़े पे ही सेट कर लेता हूँ उसे। इसके बाद में जो लेवल पाइप का टुकड़ा है उसे थोड़ा सा काट के मैं जो इंजन की बाल गोटी में लगाई उसमें मैं यहाँ पे फिट कर लूँगा। तो इसके बाद हमारा जो इंजन है वो लगभग बन के तैयार हो जाएगा। अब इसके बाद में जो स्पार्क प्लग के वायर हैं उसे आपको एक वायर को यहाँ पे इसकी इंजन की बॉडी के साथ यहाँ पे जोड़ देना है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे जो स्पार्क प्लग है उसका जो माइनस वाला पॉइंट मैं यहाँ पे बैटरी के माइनस पे जोड़ देता हूँ, यानी कि जो इसकी इंजन की बॉडी है उसका पॉइंट यहाँ पे मैं बैटरी के माइनस पे दूंगा और स्पार्क प्लग का यहाँ पे ऊपर वाला जो पॉइंट है उसे मैं यहाँ पे जोड़ के बैटरी के पॉजिटिव से दे दूंगा। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे इसमें स्पार्क यहाँ पे जनरेट होगा, तो उससे यहाँ पे जो फ्यूल है वो जलेगा। तो आप इसमें स्विच लगा सकते हैं, चाहे तो ट्रिगर के थ्रू भी आप इसे ऑन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो प्लंजर है उसमें फिटिंग कुछ इस तरीके की होती है कि आपको कुछ भी यहाँ पे नहीं लगाना, डीजल यहाँ पे उतना ही जाएगा कि हर हिसाब से यहाँ पे जो इंजन है वो चलता रहे। तो चलिए मैं यहाँ पे इसमें डीजल डाल लेता हूँ और उसके बाद में आपको इसे ऑन करके दिखा देता हूँ कि यहाँ पर जो इंजन है वो स्टार्ट होता है कि नहीं। तो आप इसे फेक वीडियो मत समझना, आप इसे घर पर ट्राई कर सकते हैं, ये 100% वर्केबल है और मैं अपने चैनल पर कोई फेक वीडियो यहाँ पर नहीं डालता हूँ। देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मैंने इसमें डीजल डाल दिया। इसके बाद में जो पाइप है वो पूरा अंदर तक जाना चाहिए ताकि इसमें थोड़ा सा भी डीजल यहाँ पर नहीं रहना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर जो पाइप है उसे मैं इंजन के साइड में यहाँ पर लगा देता हूँ और उसके बाद मैं आपको फाइनली चेक करके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से हमारा जो इंजन है वो यहाँ पे वर्क करता है। तो चलिए यहाँ पे इस पाइप को भी मैं इसके अंदर सेट कर लेता हूँ। तो मैंने इसे थोड़ा सा यहाँ पे काट दिया ताकि इसका जो पाइप है वो सही तरीके से इसमें सेट हो जाए और देखने में भी थोड़ा सा अच्छा लगे यहाँ पे।
तो आप इसे तार के टुकड़े से सेट कर सकते हैं कि इसमें लीकेज ना करे। वैसे ये बिल्कुल फिट आ रहा है इसमें, तो लीकेज यहाँ पे नहीं होगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो पाइप है वो मैंने लगा दी है। चलिए अब इसे चेक करके देखते हैं कि किस तरीके से हमारा जो इंजन है वो वर्क करता है। तो पहले मैं इसे बैटरी से स्टार्ट करूँगा ताकि यहाँ पे इसमें थोड़ा सा मूवमेंट आ जाए। तो अभी मैं यहाँ पे स्पार्क प्लग के वायर बैटरी से जोड़ देता हूँ, क्योंकि मैंने अभी इसके वायर यहाँ पे नहीं जोड़े हैं। तो मैंने प्लस वाला पॉइंट यहाँ पे प्लस पे दे दिया है और माइनस वाला पॉइंट यहाँ पे माइनस पे। तो लगभग हमारा सारा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। चलिए इसे चेक करके देखते हैं। तो मैं एक ड्रिल की बैटरी से इसे स्टार्ट करके आपको दिखा देता हूँ। तो इसके दोनों वायर मैंने ऊपर की साइड में निकाल लिए हैं। तो मैं आपको बिल्कुल लाइव टेस्ट करके दिखाऊंगा कि ये कोई फेक वीडियो नहीं है, देख सकते हैं। तो इसमें थोड़ा सा यहाँ पे स्पार्क जो डीजल है वो आना चाहिए, तब यहाँ पे स्पार्क काम करेगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो इंजन है वो स्टार्ट हो चुका है। आपको इसकी आवाज़ भी यहाँ पे आ रही होगी। और देख सकते हैं यहाँ पे इसके बाहर यहाँ पे पीछे की साइड में। चलिए मैं इनको बल्ब के साथ यहाँ पे जोड़ देता हूँ ताकि मैं आपको दिखा सकूँ कि इसमें इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे बन रही है कि नहीं। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक बार मैंने जोड़ दिया है। चलिए मैं दूसरे वायर को भी यहाँ पे जोड़ लेता हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो 12 वोल्ट का बल्ब है वो काफ़ी अच्छे तरीके से यहाँ पे ग्लो कर रहा है, क्योंकि ये यहाँ पे 48 वोल्ट तक आउटपुट में यहाँ पे करंट दे देती है ये मोटर। तो कुछ इस तरीके से हमारा जो इंजन है वो कम्प्लीटली यहाँ पे वर्क कर रहा है और ये 100% वर्केबल है। आप इसे घर पर ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको इसे बनाने में कोई भी दिक्कत आए तो आप वीडियो के नीचे मुझे कमेंट करना। और देख सकते हैं, अगर आपने वीडियो स्टेप बाय स्टेप देखा होगा तो आपको बनाने में दिक्कत नहीं आएगी। वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप करके मत देखा करें। यहाँ पे ये इंजन 100% वर्केबल है, आप इसे घर पर बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से हमारा जो इंजन है वो यहाँ पे वर्क कर रहा है और यहाँ पे ये साथ में करंट भी बना रहा है। यहाँ पे जो एयर होती है उसका मिक्सचर डीजल के साथ होके पंप अपने आप यहाँ पे खींच लेती है, यानी कि जो पिस्टन है वो खींच लेता है। उसके बाद में स्पार्क प्लग यहाँ पे कंटिन्यूसली जलता रहता है, तो उसके बाद में वो डीजल को यहाँ पे जला देता है। तो कुछ इस तरीके से पूरा इंजन यहाँ पे वर्क करता है। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत ही देखने मिल सके। तो देख सकते हैं कहीं से कोई भी ऐसा वायर नहीं है, मैं आपको दिखा रहा हूँ बिल्कुल लाइव देख सकते हैं। कुछ इस तरीके से यहाँ पे इंजन वर्क कर रहा है। और यहाँ पे 6 वोल्ट की बैटरी से जो स्पार्क प्लग है वो यहाँ पे वर्क कर रहा है। मैं आपको इसके वायर हटा के दिखा देता हूँ। तो अभी यहाँ पे जो बल्ब है वो बंद हो चुका है। तो देख सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पे बैटरी का वायर भी आपको उठा के दिखा देता हूँ, उसके बाद में इंजन यहाँ पे बंद हो जाएगा। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे मैंने इसका जो स्पार्क प्लग है उसका वायर यहाँ पे हटाया है, उसके बाद में जो इंजन है यहाँ पे वो बंद हो चुका है कुछ इस तरीके से। तो वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत ही देखने मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। तो अगर आपको इसे बनाने में कोई भी दिक्कत आए तो वीडियो के नीचे मुझे कमेंट जरूर करना।